हंजी नमस्कार सभी को मैं जई सोलंकी स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल दीटर प्लेश में और आज हम क्या करने वाले हैं वो आपको बता जाता हूँ ये important है वो आपको starting में ही बता देता हूँ ये वीडियो सभी seated और youpated वालों के लिए बहुत जरूरी है बाकि अगर आप किसी अन्य मतरब teaching eligibility test की अगर तयारी कर रहे हो और उसमें अगर pedagogy आप एक आगे बढ़ते हैं सबसे पहले ये देखते हैं दत्कारे नीती होती क्या ही या इसके मतलब जो सबसे जादा इसका positive effect क्या पड़ता है बच्चे पर वो एक बार देख लेते हैं दत्कारे नीती होती है कि कोई भी कार्य assignment की form में आपने बच्चे को दिया वो मतलब खुद का दिमाग लगाएगा खुद के जो sources होते हैं उनको लगाएगा खुद के स्रोत होते हैं उनको को इस्तमाल करेगा और जो भी आपने कारे दिया है एक शिक्षक ने जो भी कारे दिया है उस पर वो पूरा अपना मतलब कहते हैं कि अपनी पूरी पूरी कोशिश करेगा कि उस कारे को सटीकता से किया जा सके और साथी साथ कोई भी assignment जब देते हैं तो उसके लिए एक निरधारित समय होता है कि इतने समय में आपको submit कराना है तो उतने समय में वो अपना कारे पूरा करने की कोशिश करता है जिससे होता क्या है सबसे बड़ा प्रभाव क्या पड़ता है कि बच्चे का स्थाई अधिगम व्यवहार का निर्मान होता है मतलब कि एक बच्चा किस तरीके से अधिगम करेगा किस तरीके से सीखेगा आपने आने वाले future में उसके उस व्यवहार का उस behavior का मतलब learning behavior का निर्मान होता है learning behavior उसका develop होता है जो कैसा होगा जो स्थाई होगा जो permanent होगा मतलब बच्पन में बच्चे ने जिस तरीके से आपने आपको ढाल लिया सीखने के लिए या अधिगम के लिए उस व्यवहार में ही वो अपना आगे पूरी जिन्देगे में आगे बढ़ता रहेगा उसी तरीके से आपने देखा हुआ कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो सुबह से लेकर शाम तक उन्हें कहने की जरुत नहीं पढ़ती कि आप पढ़ लो वो जब भ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको कितना भी डाट लो कितना भी बोल लो हर हफ्ते उनको एक गंटे का लेक्चर देना पड़ता है यह सोचकर कि यह मोटिवेट हो जाएंगे जिन्दगी में कुछ करके दिखा देंगे पर उन्हें कुछ नहीं करना तो यह क्या है यह जो असाइ प्रिष्टाएं क्या है वह आपको एक बार डिसकस कर लेते हैं सबसे पहली बात सामर्थ है कि अनुसार कारे करना जो है बच्चा शुरू कर देता है अब देखिए हरे की अपनी शम्ताएं होती है हरे का अपना सामर्थ होता है अब ऐसा तो नहीं कह सकते कि सभी बच्चों को बराबर पढ़ना चाहिए वरना तो फिर क्लास का हर एक बच्चा फस्ता आना चाहिए जो कि पॉसिबल नहीं है तो क्या है इंडिवीजिवल डिफरेंस होते हैं व्यक्तिगत विभिनताएं होती है जिसकी वजह से बच्चों में अलग-अलग सामर्थ है पाया जाता है अलग-अलग शमताएं होती है तो उसके अनुसार बच्चा कारे करता है कि माल लिजे आपने पॉल्यूशन पर एक असाइनमेंट दिया उस पॉल्यूशन के असाइनमेंट पर कोई बच्चा जो है वो चितर भी चिपका कर लाएगा अलग-अलग डेफिनेशन लिखेगा ए इतना पॉल्यूशन होता है कौन सी शेहर के वायू का क्या एक्यू आई है मतलब एयर क्वालिटी इंडिक्स क्या है वो भी लिख दिया अब तीसरा बच्चा जो है उसने पूरे विश्व में बता दिया कि सबसे जादा पॉल्यूटिड शेहर कौन सा है वोटर सामर्थ है कि अपने अपनी समझ की बात है तो सामर्थ है किनुसार कारे करना सीखते हैं बच्चे खुद की दिमाग को इस्तमाल करना सीखते हैं उसके बाद एक सही तरीके सुन का मार्ग दर्शन हो पाता है मतलब आपको एक बच्चे की सोच का पता लग जाता है कि इस जादा और पॉलिश करना है कितना जादा और गुरूम करना है उसे तो मार्क दर्शन जो है वो अच्छे तरीके से हो पाता है उसके बाद है स्वयम कार्य करने की आदत पड़ती है बच्चों में ये बहुत अच्छी बात है देखिए जैसे पोलुशन का कोई भी एक असाइन जागा जैसे आपने देखा होगा कि स्कूल से जब कोई नया कार्य मिलता है नया ऐसाइननेमेंट मिलता है तो बच्चा घर पे आके शोर मचाता है कि मुझे CC लेकर चलो मतलब साइबर काईफे लेकर चलो या फिर मुझे अपना फोन दो मुझे यह चीज शर्च करनी है या दिखाओ कि water pollution कैसे होता है यमुना नदी में गंदगी कैसे फैली होई है तो ये सब चीजे वो जानने की कोशिश करता है तो क्या होता है कि उसे swim कारे करने की आज़त पड़ती है उसको बोलना नहीं पड़ता कि बेटा ये कर लो वो कर लो अगर उसे assignment में interest है तो वो खुद आगे बढ़कर उस कारे को करने की कोशिश करता है जिससे होता क्या है कि फिलाल वो assignment खुद से कर रहा है आगे वो हरे काम खुद से करने की कोशिश करेगा ठीक है लेकिन इसमें आपको जो घरवाले हैं उनको क्या या उगदान देना होता है कि बच्चे को swim करने के आफसर तो ऐसा नहीं कि मतलब बच्चे को कारें मिला है और कि अबकर करके देंगे ये करके नबर और दिलाएंगे ये घेल रहनING रहा होता यह बच्चे का वयावार बनाने का खेल होता तो वो खेल उसी डिरेक्षीन में जाने दो कुद मत करके दो उसे swim करने दो उसकी आध़तों को develop होने तो तब ही उसका स्थाई अधिगम व्यवार का निर्मान हो पाएगा आगर आगे चलकर वो बच्चा नहीं पढ़ा जादा नमबर नहीं लेकर आया अगर उसका ध्यान पढ़ाई से अटकर खेलो की तरफ चला गया तो उसके जिम्मेदार घरवाले होते हैं वो बच् कारे हैं मतलब यह कि आप उसे खुद करके देखोगे मतलब कोई भी जो कारे करने वाला होता है उसे हम क्या कह सकते हैं व्यवारिक कारे बोल सकते हैं जो आप घर पर आने के बाद आपनी जो नॉर्मल लाइफ होती है उसमें जुड़े रहकर जब आप कारे करते हो तो उसे हम वैभारिक कार्य कह सकते हैं ठीक है वो कार्य क्या होगा वो आपके वैभार के साथ मतलब किस टाइप की आपकी सोच है किस टाइप का आपका behavior है क्या आप अपनी daily life में करते हो कितना खुद को explore करते हो कितनी अपनी शमताओं को और बढ़ाते हो वो सुनिश्चित करता है ठीक है तो इसे हम वैभारिक कार्य बोल सकते हैं इसे हम practical work बोल सकते हैं ठीक है आगे बढ़ते है नेक्स्ट है विभिन पहलू का समावेश होता है मतलब ये कि कोई भी assignment आपको दिया गय उसको करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा अलग अलग कारे करने पड़ेंगे कभी आपको इंटरनेट पर सर्च करना पड़ेगा कभी आपको जो समाचार पत्र होते हैं उनसे फोटो जो है काटनी पड़ेंगी कभी आपको अपने जो लोकल एरिया है उसमें पूछत कि वो हाल फिलाल के यंतरों से अफ़द होगा। थीक है। उसके बाद समाचार पत्र.. बच्चे कभी भी समाचार पत्रों में रुच्ची नहीं लेते जब लेकिन उन्हें कारे पड़ेगा तो वह समाचार पत्रों को thringLYEjGAY ढूंडेंगे चित्र ढूंडेंगे चित्र ढूंडेंगे तो उन्हें ये पता चलेगा कि समाचार जो पत्र होते हैं उनमें ये चीजे भी मिलती हैं तो आगे चलकर उन्हें क्या होगा समाचार पत्रों में भले ही वो कम समय दें लेकिन वो कोशिच करेंगी समाचार पतर को एक बार जरूर देखें तो वो एक और अलग पहलू आ गया उसके बाद क्या है assignment को बहुती साफ सुत्रा स्वच्छ बनाना पड़ता है जो आपकी normal copy होती है उसमें आप देखोगे कई बार cutting कर दी या आपने कई बार मतलब साफ सुत्रा कारे नहीं है पैन बदल गए है आपके कभी नीले कलर के पैन से लिख रहे थे कभी काले से लिख रहे थे कभी जैल पैन से लिख रहे थे कभी बॉल पैन से लिख रहे थे मतलब वो सवच्छता नहीं रहती साफ सफाई नहीं रहती लेकिन assignment जब आपको दिया जाता है तो आपको स्वच्छता का ध्यान भी रखना पड़ता है तो assignment बनाने के चक्कर में आपकी जो real life habits हैं जो आपकी असल जिंदगी की आदते हैं अपनी copy को साफ सुतरा ना रखना वो भी अपने आप बदल जाती हैं और assignment बनाते बनाते आपको खुद को पता नहीं चलता कि आपनी copy किताबों को साफ सुतरा रखना कब स्टार्ट कर दोगे तो ये क्या है ये विभिन पहलू का समावेश हो जाता है उसमें अब उसके बाद अगर इतनी सारी अच्छी बाते हैं तो कुछ क्या होंगे कुछ दोष भी होंगे कुछ कमिया भी होंगी वो कमिया कौन सी है वो एक बार देख लेते हैं तो सिक्षक पर निर्देशन का भार काफी जादा बढ़ जाता है. जैसे हर एक बच्चे की अपनी शमताई होती हैं, हर एक बच्चा अपने अलग तरीके से आगे बढ़ता है, तो हरेक बच्चे पर अलग अलग ध्यान रखना, ये क्या है? अलग अलग उसको निर्देश दे में treat करता है और उनको जितनी भी knowledge देनी होती है वो दे देता है लेकिन इस विधी में क्या करना पड़ता है हर एक बच्चा कौन से स्तरपर है उसे उसी प्रकार से निर्देश देने पड़ते हैं ठीक है तो यह क्या होगा सिक्षक पर निर्देशन का बहार काफी जादा बढ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट है कि यह जो तकनीक है यह जो तरीका है यह अधिक समय लेता है यह आप सभी को पता है मतलब कि आपको pollution का एक topic समझाना था अब अगर मैं चाहूं तो इस पूरी चीज़ को मिटा कर pollution आपको पूरा एक गंटे में समझा दूगा जैसे air pollution हो गय radioactive pollution हो गया जितने भी pollution होते हैं वो सारे के सारे आपको इस board पर अभी मिटा मिटा के समझा दूगा एक गंटे में आपको सब समझा जाएगा लेकिन बात क्या पड़ती है कि अगर आपको assignment दे आ जाए उसी चीज़ का तो कभी internet का इस्तमाल करना कभी समाचार पत्रों का इस् इन सकी चीज़ों में समय लगता है especially जब खुद करके दिखाना पड़े तब तो ये क्या है ये अधिक समय लेता है लेकिन इसका अर्थ क्या हुआ इसका अर्थ ये हुआ कि जो भी बच्चा होगा उसमें जो भी ग्यान आएगा उसका जो भी concept clear होगा वो क्या होगा वो स्वेम करेगा और वो स्थाई करेगा पर्मानिंट ग्यान होगा उसका ठीक है आगे बढ़ते हैं तो आधिक समय वाला हो गया ये उसके बाद अभी प्रयोग शाला पुस्तकाले या फिर स्रोत के अभाव में ये जो विदी है ये प्रभावी नहीं होती ये उप्योगी नह अभी तक उसे जितना ग्यान है उसमें बाकी का ग्यान जो है वो स्वेम अरजित करे तो वो ग्यान कहां से अरजित करेगा या तब वो पुस्तकाले से अरजित करेगा या वो प्रयोग शाला में नईने चीजें करके अरजित करेगा या फिर अलग-अलग स्रोत का इस्तमाल करेगा internet का magazine का newspaper का अलग अलग चीजों का वो इस्तमाल करेगा और तब जाके उसको नवीन ग्यान मतलब नया ग्यान अरजित होगा जिसे वो collect करके जिसे वो संजो कर अपने सिक्षक के सामने पर दर्शित करेगा तब उसका assignment पूरा माना जाएगा लेकिन अगर प्रयोग शाला नहीं है अगर पुस्तकालय नहीं है अगर आपने ऐजादा क्या है著 Йॉन लोग यो उनसे पता करके अग्रीक मतलब ठीकandy जो जो सोच होती है उसको अपने पन्नों पर उतारना जो पेजिस होते हैं उस पर वो बाकी लोगों की सोच उतार सकता है जो सही हो सकती है जो गुलत भी हो सकती है तो एक उस आदिवासी बच्चे का असाइन्मेंट और एक जो मेट्रो सिटी में रहता है जिसके पास सब है जिसक आपको जो assignment strategy है जो दत्त कारे नेती है वो आपकी काम नहीं करने वाली आगे बढ़ते हैं तो इसके लिए सुझाव क्या है इसके लिए सुझाव है ये कुछ चीजें एक बार देख लेता हूं कि आपको board पे साफ दिखाए दे रहा है कि नहीं हंज साफ दिखाए दे रहा है तो सुझाव क्या है इन सब दिक्कतों को दूर करने के लिए पहली बात कि ये कारे आपको प्रति दिन नहीं देने मतलब assignment जो हर रोज नहीं देना डेली नहीं देना क्यों क्योंकि पहली बात कि बच्चे को पहले वाला assignment बनाने का पूरा समय दो दूसरी बात रोज assignment दोग गिरा देगा ठीक है तो ये एक बात दूसरी बात कि जो भी आप कारे देते हूं उसका संबंद पार्ट से जरूर होना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने पंचतंत्र की कहानी पढ़ाई अभी कि कच्छुआ जो है जीत गया था खरगोश से और असाइनमेंट दे दिय ये पार्ट से उस असाइनमेंट का उसके बाद योग्यता और आयू के अनुसार उसे असाइनमेंट देना है जैसे इस बात से हम लोग बड़े परेशान होते हैं कि बच्चा अभी किस में है बच्चा अभी नरसरी में है और उसे क्या काम दे दिया उसे काम ये दे दिया ए कैसे थोड़ी हो सकता है बच्चा कैसे मतलब slogan सोच लेगा अलग-अलग और उसके बाद अगर वह अच्छे slogan ना लेकर जाए तो उसके number cut देते है appreciate करने की बजाए पूर दे देते हैं तो इस चक्कर में होता क्या है इस चक्कर में होता यह है कि बच्चा क्या करता है अपने घरवालों को force करता है कि मुझे अच्छी अच्छी चीज बना कर दो मैं नहीं बना हुआ मुझे अच्छी अच्छी चीज बना कर दो ताकि क्लास में जाके गुड मिले तो ये क्या है ये आपने योग्यता और आयू के अनुसार कारे नहीं दिया था तो जब आप टीचर बनोगे तो ये बात याद रखना उस बच्चे का एज ग्रुप देखो उसकी आयू देखो और उसकी योग्यता देखो तब जाकर उसे कोई भी काम देना और कोई भी काम देने से पहले ये सोच लेना कि ये बच्चा अगर मेरा होता तो क्या मुझे ये वाला काम देता तो ये थोड़ा सा देख लेना उसके बाद भी सपष्ट होना चाहिए मतलब जो भी आप काम दो वो सपष्ट होना चाहिए बच्चे को समझ में आन उसका एक उदेश्य होना चाहिए जब भी आप pollution पर assignment बनवाते हो तो बच्चों को बोलना है कि जो चीजे आप इसमें negative लिख रहे हो जिंदेगी में खुद कभी मत करना उदेश्य क्या है उदेश्य यह है परियावर्ण को उस परदूशन से बचाना तो परियावर्ण परद उदासीन हो जाए कि यह कोई बात होती है यह कैसा assignment है यह तो करने योग गई नहीं है यह मतलब हमें क्या सिखाएगा या इससे हमें क्या सेखने को मिलता है ऐसा कुछ नहीं ठेक है तो जो भी assignment आप दो छातर उसके लिए प्रेरित होने चाहिए उदासीन नहीं होने अपने जो चुरू हुई थी उसके पहले महिने में भी आपने पॉलूशन जो है वो टोपिक दिया था छटे महिने में भी दे दिया फिर नोवे महिने में भी दे दिया तो यह चीज़े आपको नहीं करनी है तो छातर जो है वो प्रेरित हो नई नई चीज़े हो आपको excitement level बढ़ाना है बच्चे का जितना ज्यादा excitement level उतना ज्यादा बच्चा प्रेरित होगा और उतना ही ज्यादा अच्छा assignment बना कर लाएगा तो यह क्या है यह कुल मिलाकर आपकी assignment strategy थी मतलब दत्यकारे नीती थी जिसका फाइदा क्या होता है कि बच्चा जो है स्थाई अधि करने वाला है किस प्रकार से वो चीजों को सीखने वाला है उसके लिए उसका एक स्थाई व्यवहार मतलब पर्मानेट बेहेवियर डेवलप हो जाता है तो उसके लिए आपको दत्यकारे नीती या assignment strategy जो होती है वो सही तरीके से इस्तमाल करनी है सही तरीका मैंने आपको ब तो अगर आपको समझ में आया है तो like करना है, share करना है, comment करना है और नई हो तो subscribe करना है इसके अलावा एक और काम कि इस वीडियो के description में और पहले comment में टेलीग्राम चैनल का आपको link मिलेगा वहाँ जाकर टेलीग्राम को जरूर join कर लेना ताकि आपको समय पर join notification मिलती रह है वो भी उस link को एक बार टच करके जरूर देख लेना ऐसा हो सकता है कि आप अभी तक आपने टेलीग्राम को join ना किया हो आपको लगता हो कि मैंने join कर रखा है इसी वज़े से आपको notifications ना मिलती हूं तो वो एक बार जरूर देख लेना आज के लिए इतना ही तो बस बढ़ते रहिए आगे बढ़ते रहिए यही उमीद है आपसे मिलते हैं next class में कुछ नहीं चीजों के साथ